हुआ है हलो दोस्तों जैहिंद मैं दीपन पृताफ सींग उम्मिद कर रहा हूं कि आप सब बढ़िया होंगे और आप सब की बढ़ाई बढ़िया चल रहे होगी तो बच्चों आज मैं आपके सामने लेकर आया हूं एक दो नमपर ओफेक्टर्स का नमपर इस्टम का अपिक उसका बहुत अच्छा सवाल जिसकस करेंगे दो तीन सवाल करेंगे तो पहला सवाल उसी संखला में है रहें आपका शीरव पेहला सवाल आपके सामने है कि रहा है ए थ्री डिजिट नमबर एवी शी है चुब फेक्टर टो विए एट एविजिए और डिजिट्स हो वनी फेक्टर्स ड़स डब सिक डिजिट नमबर एवी सी डिश है ऑप्सेंस आपके पाल से 16 15 17 19 वीडियो को पॉस्ट करो और इस सवाल को स्वाल करने की कोशिश करो उमिद कर रहा हूं कि आपने कोशिश करी होगी आप देखो बहुत सवाल है कुछ नहीं है आपको यहां पर एल्जेबरिक फॉर्म में देता है तो कुछ बच्चों कोई टफ लग जाता है बागी कुछ बच्ची कर लेते हैं तो अगर हमारे पास एक तीन डिजिट का नंबर है एबी सी और इसके दो ही फैक्टर है तो आप जानते हो कि ह प्राइम प्राय म nesse है दूसरे रा इबंबर सी दो फैक्टर होते ह्टर कि मिध्चा इंधकर हमारे पास एक नंबर एवी और इसके सथिर्शिट नहार स्काइब और फैक्म होगा तो हमसे कहले कि ये व हिच्वाटीरe इसके कितने फैक्टर होना चाहिए कि अगर मैं एक नमबर लिखता हूँ 123 123 तो इसको हम लोग कैसे लिख सकते हैं नमबर था इसी को रिपीट करके आपने इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं 123 000 प्लस 123 ऐसे लिख सकते हैं ना 123 000 प्लस 123 अगर मैं यहां से 123 कॉमन निकाद दो तो यह कितना वाचेगा 1000 और प्लस कितना एक मतलब अगर कोई भी तीन दिख का नमबर शिक्स निजिट का बन गया और इस तरीके से बना है तो आप उस नमब में किस से मल्टिप्लाइ कर रहे होगे 1001 से मतलब अगर कोई भी हमारे पास तीन दिख का नमबर है ABC और उसमें मैं 1001 से मल्टिप्लाइ कर दूँगा तो वह हमारे पास एक सिक्स डिजिट का नमबर बन जाएगा कैसा रिपीट करता हुआ ABC ABC ठीक है काफी important है इस पर सवाल पुछता है अब एक तो आपको पता होना चीए था दूसरा यह जो एक हजार एक है यह क्या होता है यह हमारे पास होता है 7 into 11 into 13 यहां पर आपको दू पता होना चीए था कि अगर कोई भी तीन दिजिट के नमबर को आपने शे डिजिट का नमबर मनाया और इस तरीके से की ABC तो इसका मतलब है कि आपने उसको किसे मल्टिप्लाइ कर दिया एक हजार एक से मल्टिप्लाइ कर दिया अब 1100 क्या होता है 711.13 का पूदक्ट होता है डिक है तो यह दो चीचा आपको पता होना है अब देखो आप सवाल खतम हो गया आपको एक बात पता है कि जो आपका six digits number है ABC ABC इसका मतलब ये कैसा लिखा गया होगा ABC इन्टू एक हजार एक इसको आपने एक हजार एक से मल्टिप्लाई किया होगा और हम किसी भी number के factor कैसे निकालते हैं उसका इसके नंबर का हमारे पास प्राइम फेक्टराइशन यह हो गया तो नंबर फेक्टर के लिए क्या करेंगे प्राइम फेक्टर की पावर में एक जोड़ करके आपस में क्या कर देंगे एक सवाल को बनेगा हुमारे पास सवाल कि नहीं था बस सोचने का काम है रही तो उम्मेद कराओं कि एक सवाल आपको स्वन से संपल से सवाल था आपको प्राय में नंबर वह आपको सब्सक्राइक से बोलेगा एक नंबर को कि कितने πάगने नंबर हो सकता है जाहां पर वह क्या है जिसके दोई फैक्टर दो फैक्टर आ पड़े कि कि इस नंबर के से दो ही फेक्टर होते हैं ठीक है तो मिलेगे अगले वीडियो में तब तक के लिए टेक क्यार मैं आवे जैए